हेलो एवरीवन, इस वीडियो में आप पढ़ेंगे advertising budget, विज्ञापन बजट जिसको बोलते हैं, उससे रिलेटेड आप कौन-कौन से टॉपिक इस वीडियो में पढ़ेंगे कि advertising budget क्या होता है, इसकी डेफिनेशन, Importance, Advantages और Disadvantages. कॉर्नर आई बटन पे क्लिक करके आप advertising management की Playlist देख सकते हैं, जिसमें कि आप advertising management से रिलेटेड डिफरेंट टॉपिक्स पे वीडियो देखेंगे और advertising budget की प्रोसेस, मेथड्स और फैक्टर्स, उनके भी वीडियो अवेलेबल है। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैनेजमेंट और कॉमर्स से रिलेटेड डिफरेंट सब्जेक्ट्स के वीडियो की Playlist का लिंक अवेलेबल है, आप वहाँ से देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए और कमेंट कीजिए। और कोई डाउट हो तो आप social media के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप वहाँ पे फॉलो कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। अब इन सभी को डिटेल में पढ़ते हैं। फर्स्ट है what is advertising budget. Advertising budget क्या होता है? तो ये एक अमाउंट है जो कि कंपनी अलोकेट करती है कि कितना उसको प्रमोशन करने के लिए या प्रमोशन की एक्टिविटी में लगाना है, in the form of advertising campaign. तो advertising budget यूज़ किया जाता है कंपनी द्वारा ताकि वो उनके प्रोडक्ट को, सर्विसेज को प्रमोट कर सके, उसकी मार्केटिंग कर सके। तो इसमें इंक्लूड होता है मनी जो कि वो advertising रिसर्च करने के लिए यूज़ करती है और क्या क्रिएटिव कुछ बनाना है उसको उसमें यूज़ करती है, प्रिंटिंग मटेरियल में अलोकेशन मनी, advertising मीडिया को जो वो मनी देती है। तो इन सभी को प्रॉपर तरीके से इम्प्लीमेंट करना होता है एड कैंपेन कि एडवर्टीजमेंट के लिए हम जो जो एक्टिविटी करते हैं, पहले रिसर्च करते हैं, फिर उसको कॉपी, उसका डिज़ाइन होता है, प्रिंट होता है, मीडिया में शेड्यूलिंग होती है, तो वो सब इंक्लूड होता है advertising budget के अंदर। Advertising budget सिंपली कि कंपनी अपने प्रोडक्ट को प्रमोट करने के लिए जितना मनी इन्वेस्ट करती है, मनी खर्च करती है, वो होता है advertising का उनका बजट। नेक्स्ट नेक्स्ट आता है advertising budget की डेफिनेशन। तो advertising budget एक अमाउंट है जो कि कंपनी सेट कर देती है या प्लान करती है कि उनके जो गुड्स है या सर्विसेज के प्रमोशन के लिए उनको कितना मनी लगाना है। तो प्रमोशन एक्टिविटी में इंक्लूड होता है मार्केट सर्वे, advertising की creativeness, printed, promotional, print media, digital media, social media और जो भी वो कैंपेन्स बनाती है और उनको रन करवाती है, वो सभी एक्टिविटी जो कि वो किसी प्रोडक्ट या सर्विसेज को प्रमोट करने के लिए करती है, वो आती है advertising budget के अंदर। नेक्स्ट आता है कि importance of advertising budget, कि advertising का बजट सेट करना क्यों इम्पोर्टेंट है, या बोला जाए तो इसके क्या ऑब्जेक्टिव होते हैं। तो ताकि कंपनी प्रॉफिट अर्न कर सके, उनकी ब्रांड के अवेयरनेस को इंक्रीज़ कर सके। advertising ऑब्जेक्टिव होता है कि कंपनी डिपेंड रहती है कि advertising का कैंपेन कैसा चल रहा है, किस टाइप के कंज्यूमर्स को वो टारगेट कर रही है, कौन से advertising मीडिया को वो यूज़ कर रही है और कौन से ऑब्जेक्टिव को वो अचीव करना चाहती है।
वो बहुत सारी मार्केटिंग एक्टिविटीज़ करती कंपनी, उसके लिए उसको मनी स्पेंड करना पड़ता है, जिसको बोलते हैं कि advertising budget इंपॉर्टेंट होता है, ताकि जो भी ऑब्जेक्टिव है उसको हम कितनी कॉस्ट में अचीव कर पा रहे हैं, उसके लिए कौन-कौन सी स्ट्रेटजीज़ को फॉर्मुलेट कर रहे हैं, कैसे प्रॉफिट को जनरेट किया जाता है और कैसे सेल्स को इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो इसको पॉइंट्स में देखते हैं जो कि कुछ इंपॉर्टेंट होते हैं। तो importance of advertising budget की advertising budget क्यों बनाया जाता है, तो फर्स्ट होता है कि चेक ऑन advertising एक्सपेंडिचर, कि जो हमने advertising के एक्सपेंडिचर हम कर रहे हैं उसको चेक कर सके, जो भी हमने ऑब्जेक्टिव सेट किया है उसके लिए हम कितना कितना मनी किस किस एक्टिविटी में अलोकेट कर रहे हैं, ताकि हमारा वेस्टेज ना हो फंड का और उसको हम प्रॉपर तरीके से यूटिलाइजेशन कर सके। तो इसलिए हम advertising का बजट सेट करते हैं कि हमको पता हो कि हमने किस एक्टिविटी को कितने रुपए दिए हैं या कितना उसका बजट है। हम बहुत सारी प्रमोशन की एक्टिविटी कर रहे हैं लाइक डिजिटल मार्केटिंग, फिर हम आते हैं कि प्रिंट मीडिया में हमको देना है, टेलीविज़न में देना है। हमारे पास टेन लाख का बजट है, हमने तीन लाख डिजिटल मार्केटिंग में, तीन लाख प्रिंट मीडिया में और टेलीविज़न में फोर लाख। तो इस अकॉर्डिंग हम डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सी एक्टिविटी पे हमको कितना एक्सपेंडिचर करना है। नेक्स्ट सेकेंड आता है अप्रूवल फ्रॉम टॉप मैनेजमेंट। जब भी advertising का बजट सेट किया तो फिर उसको फ्रेम करने के बाद, डिसाइड करने के बाद एक बार बन गया, फिर हम फिर एडवर्टाइजिंग मैनेजर अप्रूवल लेता है टॉप मैनेजमेंट से कि वो उस बजट जो भी सेट है उतना अमाउंट दे सकते हैं, नहीं दे सकते, कम दे सकते हैं। तो उसको जस्टिफाई करना है कि बजट को और बढ़ाया जा सकता है या कम करना होगा। तो इसलिए इम्पॉर्टेंट होता है कि advertising का बजट सेट किया जाए। नेक्स्ट नेक्स्ट आता है बैलेंस्ड फोकस कि जो भी एड बजट प्रिपेयर किया है उसमें हम देखें कि जो भी रिक्वायरमेंट थी वो फुलफ़िल हो रही है, नहीं हो रही है, कितना हम राइट मनी किस राइट प्रोडक्ट को अलोकेट कर सकते हैं। तो उन सब के बीच में बैलेंस बनाना ताकि राइट टाइम पे एडवर्टीजमेंट्स को दिखाया जा सके, इसलिए बोला जाता है बैलेंस्ड फोकस। नेक्स्ट होता है फैसिलिटेट प्लान्ड एग्जीक्यूशन, कि राइट अमाउंट हम स्पेंड करें राइट प्रोडक्ट पे, राइट मीडिया पे, राइट पीरियड पे और राइट प्लेस पे, ताकि जो भी हमारे advertising के ऑब्जेक्टिव्स हैं उनको अचीव कर सकें। नेक्स्ट नेक्स्ट आता है provide direction for drafting of ads, कि एड बजट हमको प्रॉपर डायरेक्शन प्रोवाइड करते हैं कि कैसे एड को बनाना है। अगर बजट ज़्यादा है तो फिल्म्ड उसको कैसे फिल्म करना, हम कुछ पॉपुलर पर्सनालिटी को हायर कर सकते हैं जो इसके थ्रू हम एड को शूट करवाएं, फिल्म्स में एड दे सकते हैं, कुछ अच्छी लोकेशंस का यूज़ कर सकते हैं, कंप्यूटर ग्राफिक्स का यूज़ कर सकते हैं। तो ये बजट हमको बताता है कि हम किस तरह का एड डिज़ाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है सिलेक्शन ऑफ मीडिया। अगर बजट हाई है हमारा तो हम रिच मीडिया मिक्स को यूज़ करेंगे लाइक टेलीविज़न, मैगजीन्स, न्यूज़पेपर और आउटडोर मीडिया। वहीं अगर स्मॉल है तो हम कुछ सिलेक्टेड मीडिया चॉइस को यूज़ करेंगे लाइक कुछ जोग्राफिकल एरिया को हमने टारगेट किया, वहाँ पे हम पैम्पलेट्स, लेफलेट्स डिस्ट्रीब्यूट करवा देंगे न्यूज़पेपर के साथ, तो वो डिपेंड करता है कि आपका बजट कैसा है। तो इसलिए इंपॉर्टेंट होता है advertising budget को सेट करना। नेक्स्ट नेक्स्ट है कि Advantages, कि advertising budget के Advantages क्या। तो फर्स्ट है कि ये हेल्प करते हैं कि advertising की क्या रिक्वायरमेंट है, किस अकॉर्डिंग हम बजट को अलोकेट कर सकते हैं, कौन कौन सी नेसेसरी एक्टिविटीज़ है उसके अकॉर्डिंग हम कर सकते हैं। सेकेंड आता ये कंपनी को ओवरऑल advertising के एक्सपेंडिचर्स को बताता है, उनको कैसे मॉनिटर करना है, इंश्योर करना है कि एक्चुअल एक्सपेंसेस कैसे हैं, उनको बताना है कि क्या प्रिस्क्राइब लिमिट्स है जहाँ तक कि आप पर्टिकुलर एक्टिविटी में एक्सपेंसेस कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है कि बजट हमको फॉलो करना होता है ताकि हम इंश्योर कर सकें कि जो भी एडवर्टीज़मेंट की एक्टिविटी कर रहे हैं वो हमारे जो ऑब्जेक्टिव है उसको सेट करके उसी के लिए हो रही है, उसमें कोई अननेसेसरी एक्सपेंसेस इंक्लूडेड नहीं हो। नेक्स्ट आते हैं कि हर advertising की एक्टिविटी को सुपरविज़न करना होता है, कंट्रोल करना होता है बजट के अंदर। तो ये थे कुछ Advantages. नेक्स्ट नेक्स्ट आता है कि advertising budget के कुछ Advantages तो होते हैं, साथ में Disadvantages भी होते हैं कि ये कभी इनएक्यूरेट बजट हो गया तो ये हमको अननेसेसरी कॉस्ट को इन्वॉल्व कर देता है टारगेट बजट में। अगर हमने बजट को सही तरीके से नहीं बनाया है, गलत बनाया है, तो हम उसके अकॉर्डिंग चलते हैं जो कि वेस्टेज ऑफ मनी हो जाते हैं। नेक्स्ट आता है कि ये कभी-कभी कॉस्टली हो सकता है कंपनी के लिए। नेक्स्ट आता है कि जब भी advertising की कॉस्ट हम अल्टीमेटली जो भी कंपनीज होती है वो कस्टमर से ही रिकवर करती है, जिसकी वजह से क्या होता है प्राइस इंक्रीज़ हो जाते हैं। जितना उन्होंने एडवर्टीज़मेंट पे स्पेंड किया उतना मनी वो क्या करती है प्रोडक्ट के प्राइजेस इंक्रीज़ करके कवर करती है, जिसकी वजह से प्राइस हाई हो जाते हैं। तो ये थे कुछ Disadvantages. वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए और प्रोसेस, मेथड्स और फैक्टर्स अफेक्टिंग advertising budget आप कॉर्नर आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। तो इस वीडियो में आपने पढ़ा कि advertising budget क्या होता है, उसकी डेफिनेशन, Importance, Advantages और Disadvantages. Thank you.